तो एक और प्रॉब्लम हम याँ पे देखते हैं starting with A and ending with B ठीक है अभी तक हमने क्या पढ़ा था starting with A वाली अलग पड़ी थी और ending with A वाली अलग पड़ी थी अब इन दोनों का mixture हम याँ पे देख रहे हैं तो यहाँ पे आप देखो सबसे पहले हम शुरुआत क्या करते हैं हम सबसे पहले base case को लेके चलेंगे ठीक है सबसे पहले उसको design किया किया हमें क्या करने starting with A and ending with B that means string जो है base case वाली कौनसी होगी AB सबसे पहले आप इसके लिए design करिया और इसके बाद जितनी भी transitions हैं उनको हम fit करेंगे तो starting with A तो Q0 हमारी start state हो गई अगर हमने A पड़ा तो हम Q1 state पे आ गए और इसके बाद हमने अगर B पड़ा तो हम कहां पे आ गए final state पे आ गए सबसे पहली चीज तो यह हो गई यह हमारा base case हो गया इसके बाद आप देखो हमने fit करना है transitions को माली यह Q0 पे अगर शुरुआत ही B से हो गई अगर B से हमने शुरुआत करती volley strings को तो हमने accept कराना नहीं है that means कि हम यहां पे B पे हम उसे कहां पे बेज देंगे एक trap state पे बेज देंगे तो let's say यह हमारी trap state है और इसके बाद कुछ भी आए चाहे A है चाहे B है उसको हम यहां पे accept नहीं कराएंगे तो यह हमारी trap state हो गई इसके बाद देखिए कि Q1 पे Q1 पे B का transition तो defined है A का नहीं है तो अगर Q1 बता रहा है कि हम एक बार A पढ़ चुके है इसके बाद अगर एक और बार फिर से A आता है तो हम क्या करेंगे इसको यहीं पे रहने देंगे self loop लगा देंगे because अगर यह string है A, A, B which is accepted start A से हो रही है बीच में कुछ भी है ending with B है ना चलेगा ठीक है तो self loop आपका यहां पे लगेगा तो Q1 पे भी आपका define कर दिया बाकी QF पे हमें A और B का जो move है उसको define करना है अगर B आता है B पे यहां पे self loop लगेगा because let's say आपकी string है A, B ठीक है A, B और इसके अगर फिर से B आया this is also accepted आपने पहले A पढ़ा फिर B पढ़ा and जब last B पढ़ा तो उसके अधा self loop यहीं पे रहे this is accepted but different case यहां पे कब हो जाएगा अगर A, B आप पढ़े और उसके अधा A आगया अगर A आगया then आप कहां बेजोगे इसके बाद आपको क्या encounter कराना है B कराना है न तो आप इसको यहां पे बेजोगे ठीक है that means यहां पे आप बेजोगे अगर A पढ़ा यहां पे नहीं बेजोगे यहां पे बेजोगे because आपने B encounter कराना है इसके बाद में तो यह वाली states से आपको वो target अचीव हो जाएगा तो यह DFA बनेगा आपका with starting with A and ending with B आप देख सकते हो सारे states पे आपके A and B के transitions आपके defined है आई एक और problem देखते हैं इसी के उपर